हंस और उल्लू, एक बार की बात है, एक घना जंगल था जिसके बीचों बीच एक नदी बहती थी। उस नदी के किनारे एक हंस रहता था। एक दिन उल्लू दूर जंगल से उड़ते उड़ते नदी के किनारे आ पहुँचा। उसने नदी के किनारे एक पेड़ को अपना घर बना लिया। कुछ समय बाद हंस और उल्लू में दोस्ती हो गई। दोनों दिन भर यहाँ वहाँ की बातें किया करते थे और साथ ही भोजन भी करते। कुछ महीने बाद एक दिन उल्लू ने हंस से कहा, मेरे प्यारे मित्र, अब मुझे यहाँ बहुत समय हो गया है। मैं अपने घर वापस जाना चाहता हूँ। यहाँ से बहुत दूर जंगल के दूसरे छोर पर एक बरगद का पेड़ है, वहीं पर मेरा घोंसला है। मैं वहाँ पर जा रहा हूँ, परंतु यदि तुम्हें अगर मेरी याद आए तो मुझसे मिलने ज़रूर आ जाना। हंस ने कहा, ठीक है मित्र। कुछ दिनों के बाद हंस को अपने मित्र उल्लू की बहुत याद आई तो उसने सोचा कि चलो उल्लू से मिलकर आना चाहिए। अगली सुबह वह हंस उड़ता उड़ता जंगल के दूसरे किनारे पहुँचा, जहाँ उसे बरगद का पेड़ दिखाई दिया। उसका मित्र उल्लू वहीं रहा करता था। हंस दिन भर उड़ता रहा और उस उल्लू के घर पहुँचते पहुँचते उसे शाम हो गई थी। हंस बहुत थक गया था। उसने उल्लू से कहा, मैं बहुत थक गया हूँ, मुझे थोड़ी देर आराम करने दो। उल्लू ने कहा, ठीक है, तुम मेरे घोंसले में लेट जाओ, मैं पास के डाल पर बैठ जाता हूँ। कुछ देर बाद घना अंधेरा हो चुका था, लेकिन उल्लू साफ देख सकता था और उल्लू को दिन में सही से दिखाई नहीं देता, वह निशाचर है। तो खैर, उसी रात कुछ यात्री उस पेड़ के नीचे जाकर बैठ गए। उन्होंने सोचा, यहाँ रात भर आराम करेंगे और सुबह फिर चल देंगे। रात होते ही जैसे उल्लू ने ज़ोर ज़ोर से आवाज़ करना शुरू कर दिया। उल्लू ऊ ऊ की आवाज़ निकालने लगा। इस आवाज़ से यात्रियों को बहुत परेशानी हुई। उल्लू का रोना अपशगुन माना जाता है और उसके रोने से यात्री बहुत ही विचलित हो गए थे। उनमें से एक यात्री ने उल्लू की आवाज़ का स्रोत खोजते खोजते ऊपर पेड़ पर देखा। उसने अपना धनुष लिया और उस पर एक तीर चला दिया। उल्लू को मारने के लिए उसने तीर चलाया, पर उल्लू ने देख लिया कि एक तीर उसकी तरफ आ रहा है। वह झट से उड़ गया और तीर बेचारे हंस को लग गया। तीर लगते ही वह मर गया। इसलिए कहते हैं, दूसरों के चक्कर में कभी नहीं आना चाहिए। उल्लू चालाक था, इसलिए वह अपनी जान बचाकर भाग गया और जो बेचारा हंस उससे मिलने आया था, उसे अपनी जान गंवानी पड़ी। उल्लू अपने मित्र हंस की लाश को देखकर रोने लगा। उसने सोचा, हाय, मैंने अपनी मूर्खतापूर्ण हरकत से अपना परम मित्र खो दिया। धिक्कार है मुझ पर। हंस की लाश धरती पर पड़ी थी और उल्लू को अपने शोक में आसपास की खबर ही नहीं रही। उल्लू के रोने की आवाज़ सुनकर एक सियार वहाँ आया। उल्लू को बेसुध होकर रोते देखकर वह सियार उस पर झपटा और उसने उल्लू का काम तमाम कर दिया। अपना कीमती समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेकर आप हमारी वीडियो को देख सके। ये कहानी कैसी लगी प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और आप सभी को किस तरह की स्टोरी पसंद है, आप प्लीज़ कमेंट करके बताएँ, तो मैं उसी तरह की स्टोरी आप सभी के लिए लेकर आऊँगी।